देखें, sdm court का जब आदेश आता है और ये आदेश जो है अगर जो तहसीलदार है, ठीक है, तो वो अगर नहीं मान रहा है, है ना, तो क्या करना चाहिए आपको? मतलब sdm court का आदेश आ गया, तहसीलदार के आप पास जा रहे हैं और वो उसको नहीं कर रहा। लेकिन सबसे पहले देखें, एक होता है कि आप इंस्टेंट करना तो पड़ेगा, जब एक बार आदेश हो जाता है तो आदेश का पालन तो करना पड़ेगा। मान लेते हैं कहीं पर भी अगर जो अनुमंडल से कोई आदेश आया या जिला से कोई आदेश आया तो जो भी अंचल लेवल के अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनको उसका पालन करना पड़ेगा। नहीं तो कहने का मतलब क्या हुआ, जो बड़े उच्च अधिकारी हैं उनका आदेश आता है, उसका वो अपमान कर रहे हैं, अवहेलना कर रहे हैं, तो अब मानने का भी का भी जो मुकदमा है उसके ऊपर दायर किया जा सकता है। तो ऐसा तो नहीं, लेकिन एक टाइम पीरियड है, आप वेट कर सकते हैं कि जो है आखिर वो आखिर वो कब करेंगे। ऐसा तो नहीं कि आपको डायरेक्ट बोल रहे हैं कि नहीं करेंगे तब आप कुछ एक्शन ले सकते हैं, लेकिन अगर वो एक टाइम ले रहे हैं तो उस टाइम के अंदर वो जो है ज़रूर करेंगे। अगर एक बार आदेश हो गया है तो नहीं होगा तो पुनः जो है आप फिर उस मामले की शिकायत जो है कि आपका डिग्री होने के बावजूद भी, आदेश होने के बावजूद भी तहसीलदार जो है आपके जो है उस आदेश के अनुसार कार्य नहीं कर रहे हैं, तो उनकी शिकायत जो आप कर सकते हैं। सवाल है, sdm court ने तहसीलदार को जो है खतौनी में सुधार के लिए जो है ऑर्डर दिया, बट तहसीलदार जो है सुधार नहीं कर रहा है। तो देखें, तहसीलदार नहीं कर रहा है तो वही हम बताएं आपको कि अगर वो नहीं कर रहा है ना, तो अगर पहले देख लें क्या हो सकता है कि वो आपको डायरेक्टली अगर नहीं बोल रहा तब आप कुछ कर सकते हैं, लेकिन अगर अगर ये बोला जा रहा है आपको कि आप वेट कीजिए तो उस केस में तो आपको वेट करना चाहिए, और या मान लेते हैं समय लगेगा तो आपको एक समय से हो सकता है कि बहुत लोग का जो है एक तरह से काम पेंडिंग होगा, तो काम जिसका भी होगा एक जिसका भी होगा एक सीक्वेंस वे में ही होगा। तो अगर ये होता है कि ठीक है नहीं ही किया गया तो उस केस में आप जो है उसके अगेंस्ट दोबारा जो है आप कोर्ट में जा सकते हैं, पुनर् पुनः जो है आप जो है तहसीलदार के खिलाफ जो है sdm court में शिकायत कर सकते हैं कि आदेश होने के बावजूद जो है ये कार्य नहीं किया गया। अगला सवाल है कि सर दादा दो भाई, एक दादा को मृत्यु होने के दूसरे दादा अपने नाम से जो है ना जमीन कर लिया, सारे जमीन का क्या सर जमीन जो है अभी, हाँ देखें एक दादा अगर दो भाई है ना, ठीक है, तो मान लेते हैं कि दादा जो हैं आपके वो दो भाई हैं, ठीक है, अब एक दादा का मान लेते हैं मृत्यु हो गया, ये दो भाई हैं, ठीक है, अब एक का मृत्यु अगर हो गया तो दूसरे दादा अपने नाम पे जमीन करा लेंगे तो उनका तो हो नहीं जाएगा।
इसलिए कि देखें यहाँ पर कहने का मतलब अब एक का जो और कोई वंशज नहीं है, मान लेते हैं होने के जो है समय, जिस समय उनका मृत्यु हुआ उस समय उनका कोई भी जैसे ना कोई शादी ही नहीं हुआ होगा, बच्चे नहीं हुए होंगे, सिर्फ शादी अगर हो गया उनका तो फिर पत्नी को जो है वो सारा हक चला जाएगा। तो इसलिए दादा जो दूसरे दादा हैं अपने नाम करवा भी लिए हैं तो आज भी आप उसको जो है कानूनी तरीके से प्राप्त कर सकते हैं। और इस मामले को लेकर आपको जो है सिविल कोर्ट में केस फाइल करना पड़ेगा। और आप अगर जो जिनका जो ज़मीन चला गया है उनके अगर उत्तराधिकारी हैं तो वो संपत्ति को जो है सिविल कोर्ट से ज़रूर प्राप्त जो है वो कर लेंगे, ठीक है। तो विकल्प यही है कि सिविल कोर्ट में आप केस फाइल करेंगे और संपत्ति को प्राप्त कर सकते हैं। सवाल है कि सर जो है पुराना खतियान जिसने आ, जिससे लिया जमीन 1945 में उसी के नाम से है, तो किसी किस आधार पर जो है आदमी पर केस कर जिसका नाम नया खतियान में है। हाँ तो ठीक है, जो पुराना मान लेते हैं जिसके नाम से है, ठीक है, और ज़मीन जो है मान लेते हैं कि नया वाला जो आप ज़मीन है वो दूसरे व्यक्ति के अगर नाम से हो गया तो पुराना जो खतियान है उसका आपको एक तरह से कॉपी आपको निकालना पड़ेगा, उसका नकल जो है वो प्राप्त करना होगा पुराना का। ये नया का भी नकल आपको निकाल लेना है। पुराना को आधार बताते हुए उसमें क्या-क्या त्रुटि हुआ है, है ना, उसको सुधार के लिए सिविल जो है सिविल कोर्ट में आप केस फाइल करेंगे, है ना। तो सिविल कोर्ट में जो है केस करके आप जो है इसका सुधार करवा सकते हैं। देखें पुराना जो है उसी का आधार नया होना चाहिए, किसी कारणवश चलते जो नया खतियान है उसमें गलती हो गया है तो कोर्ट को जब लगेगा कि इसमें सही में त्रुटि हुआ है तो फिर सुधार का आदेश जो है वो दे दिया जाएगा। सवाल है सर, मैंने एक ज़मीन जो है एक कट्ठा खरीदा है, रजिस्ट्री में 1360 स्क्वायर फीट लिखा हुआ, लेकिन डिसमिल में जो है यहाँ पर एक पॉइंट वन टू लिखा है जिसमें दाखिल खारिज नहीं हो रहा है, तो अब क्या करें? सबसे पहले तो ये जो ज़मीन कम है अगर, तो कहाँ से दाखिल खारिज होगा? तो ज़मीन जो है पहले तो ये पता करना पड़ेगा कि जो है कि ज़मीन कम होने का क्या कारण है। तो ये आप जो है जो वहाँ के कर्मचारी हैं उससे पता कर सकते हैं, कर्मचारी से जो है एक तरह से रिपोर्ट जान सकते हैं कि इनका पहले कितना ज़मीन है, आखिर कम क्यों है, क्या वो पहले से जो है कम है या किसी को वो बेचे हैं जो दाखिल खारिज या मोटेशन करवा लिया, तो कम होने का कारण क्या है। या ये भी हो सकता है कि किसी कारणवश चलते गलती से जो जिला से जो रजिस्टर तैयार होके आता है उसमें वो जो है पूरा नहीं चढ़ पाता है, तो वो भी एक कारण होता है, तो उसका भी जो है एक तरह से सुधार संभव है। जिला से जो है आप उसका भी सुधार जिला कलेक्टर के पास से करवा सकते हैं, इसलिए कि वहाँ से जो रजिस्टर में सारा इन्फॉर्मेशन भेजा गया उसमें ये त्रुटि है वो होगा।
सवाल है सर, आज से जो है सात साल पहले हमारा बारह का जो है कट्ठा जमीन जो है चाचा ने बेच दिया, उस जमीन पर एसडीएम कोर्ट से स्टे जो है ऑर्डर था, अब क्या करें? अब हमारा जब देखें, अब तो मान लेते हैं आपकी जमीन है सात कट्ठा, और अगर वो आपकी संपत्ति है, ठीक है, आपका अगर उस पर अधिकार था, आपकी ही है, तो उस केस में अगर मान लेते हैं चाचा के द्वारा बेच दिया गया है, तो एक तो होता है कि ठीक है आपने एसडीएम कोर्ट से जो है स्टे था या धारा 144 लगा दिया, फिर भी ऐसा किया गया, तो अब आप मामले को सिविल कोर्ट ले जाएंगे। इसलिए सिविल कोर्ट ले जाएंगे कि, कि आपको अब जो है ना रजिस्ट्री जो हो गया है, जिसका सेल डीड तैयार हो गया, उसको भी अब आपको कैंसिल कराना है, तो इसके लिए अब आपको सिविल कोर्ट जाना पड़ेगा। इसलिए कि जो सेल डीड है उसको कैंसिल करने का जो पावर है, जो अधिकार है, वो सिविल कोर्ट को है। तो इसीलिए आप सिविल कोर्ट जाएंगे, सिविल लॉयर से, कोई सिविल जो अधिवक्ता है उनसे संपर्क करेंगे और बताएंगे कि आपका जो ज़मीन है आपके हिस्से की ज़मीन है और आपके जो चाचा हैं वो उसको बेच दिए हैं, और जबकि आपका पहले से आपने जो है शिकायत भी किया था और उस पर जो है स्टे भी एसडीएम के तरफ से लगाया गया था, फिर भी ऐसा किया गया है, तो संपत्ति लेकिन आपको वापस ज़रूर प्राप्त होगा। अगर वो गलत तरीके से बेचा गया है, आपके हिस्से की प्रॉपर्टी को बेचा गया है, तो सिविल कोर्ट के द्वारा इस प्रकार का सेल डीड को जो है वो कैंसिल कर दिया जाएगा। सवाल है सर, मेरे पापा ने जो है मेरे बड़े पापा से ज़मीन खरीदी थी जिसकी रजिस्ट्री है, तीस साल हो गया, पर मेरे जो है ना पापा ने जो है नामांतरण नहीं करवाया है, कब्जा तीस साल से हमारे पास है। ठीक है, देखिए अगर आपके पापा ने जो जो है बड़े पापा से जो है ना ज़मीन को खरीदी है और रजिस्ट्री हो गया है और नामांतरण जो है नहीं कराया है, तीस साल हो गया ना, तो देरी भी नहीं करना चाहिए। आज भी आप करवा सकते हैं, आप उसको उसको जो है ना ऑनलाइन अप्लाई करवा दीजिए कि आप नामांतरण के लिए जो है ऑनलाइन प्रक्रिया से अगर आपके राज्य में होता है तो आप ऑनलाइन उसको अप्लाई करवाइए। और उसके बाद जो आपका सेल डीड है, और सेल डीड जब भी ज़रूरत पड़ेगा, आपका जब नंबर आएगा तो अगर वेरीफाई करने के लिए बुलाया जाएगा तो आप जाएंगे। और ऐसे भी आवेदन करने के कुछ दिन के बाद जो है एक, एक टाइम लिमिट रहता है, उसी लिमिट टाइम में आपका होगा। तो जब आप पता करते रहें कि आपका जो है प्रोसेस में है कि नहीं है, तो आप जाके मिल भी सकते हैं, जो अधिकारी हैं उनसे बात कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं कि ज़मीन जो है वो तीस साल पहले लिया और आपका जो है किसी कारणवश आप जो है मोटेशन नहीं करवा पाए और आज आप उसका मोटेशन करवाना चाह रहे हैं, तो आप जो है करवा सकते हैं।
सवाल है सर, हम दो भाई हैं, एक बहन है। पिता ने भाई को जो है घर बनाने के लिए ज़मीन दी थी दी है, बहन को जो है पुराना घर दिया था। अब बहन को जो है बड़ा घर बनाना है तो वो दूसरी ज़मीन में जो है हिस्सा मांग रही है। पिता ने खेत में ज़मीन जो है वो पिता खेत में ज़मीन देना जो है चाहती तो वो भी नहीं यहाँ पर, तो ऐसा जो है यहाँ पर खेती है। मुझे जो है यहाँ पर जो अच्छी ज़मीन है और अच्छी ज़मीन ही चाहिए ऐसा कह रही है, है ना। हाँ, तो क्या बहन को उसकी मनपसंद ज़मीन मिल तो क्या बहन को उसकी मनपसंद ज़मीन मिल सकती है? देखिए, मनपसंद नहीं होता, जितना भी प्लॉट है ना, मगर मान लेते हैं हिस्सा लेना चाहे तो जो प्लॉट है उसमें ही हक लेना पड़ेगा। मतलब ऐसा तो थोड़ी है कि मौखिक, ठीक है आप मान लेते हैं उसमें सहमत हैं तो ठीक है, नहीं तो जो भी प्लॉट है, अब ये प्लॉट है, अब दो, एक भाई एक बहन है तो दो ही पार्ट में बटेगा, उसमें भी आपको आधा लेना पड़ेगा, जो दूसरे प्लॉट है उसमें भी आधा लेना पड़ेगा। नहीं आपसी सहमति है तो बहुत लोग ऐसा करते हैं कि ये प्लॉट हम रख लेते हैं और इसके कुछ बगल हट के जो अगर कुछ कोई प्लॉट है तो जो दूसरे भाई हैं या बहन है वो रख लेते हैं। तो ये आपसी सहमति से इस प्रकार ज़मीन को डिवाइड किया जाता है। अब अगर मान लेते हैं कोई आपसी सहमति से जो है राजी नहीं है, ठीक है, वो कह रहे हैं कि नहीं हमको जो है जो अच्छा प्लॉट है, मान लेते हैं कोई ये सड़क के किनारे प्लॉट है, अब ये चाहिए, तो ये तो संभव नहीं है, कोई भी नहीं देना चाहेगा। कोई दूसरा हिस्सेदार भी होगा तो वो भी इसमें हक चाह, चाहता है कि हमको भी ऐसा जमीन में कि आगे से सड़क हो। तो यहाँ पे इस प्रकार के अगर आप न्यायालय में भी जाएंगे, कोर्ट में भी जाएंगे, कहीं भी जाएंगे तो इसको इसी प्रकार से डिवाइड किया जाएगा, इसलिए ताकि दोनों को समान अधिकार हो। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।